Muskan cook with me में आज हम बनाएंगे Shahi paneer. हो सकता है कि Shahi paneer आपको बनाना आता हो, लेकिन आज के वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कैसे आप बिल्कुल restaurant jaisa Shahi paneer अपने घर पर बना सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। Shahi paneer बनाने के लिए हमने लिया है 100 ग्राम paneer, जिसको हमने ट्रायंगुलर पीसेस में काट लिया है इस तरह से। और हमने लिया है एक चम्मच degi mirch। खड़े मसालों में लिया है tez patta, dal cheeni, laung, elaichi और kaali mirch। दो मीडियम साइज़ pyaaz जिसको हमने कद्दूकस कर लिया है, दो टमाटर की प्यूरी, दो बड़े चम्मच मलाई और एक चम्मच Shahi paneer masala. अब हमने एक कढ़ाई ली है और उसमें हम डालेंगे बटर। ये मैं अमूल बटर यूज़ कर रही हूँ। बटर को मेल्ट होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे सभी खड़े मसाले और मसालों को हम एक मिनट तक भूनेंगे। अब हम इसमें डालेंगे pyaaz जिसको हमने कद्दूकस करके रखा हुआ है और pyaaz को भी हमें सुनहरा होने तक इसी तरह भूनना है। ये सभी Incredients जो भी मैं इस रेसिपी में यूज़ करूँगी वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख रखे हैं क्वांटिटी के साथ, तो आप उसे वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। Pyaaz को सुनहरा होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे टमाटर की प्यूरी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टमाटर की प्यूरी डालने के बाद हमें इसे एक से दो मिनट तक इसी तरह चलाते रहना है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच degi mirch, इसे कश्मीरी लाल मिर्च भी कहते हैं, और इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे मलाई, जो मैंने दो बड़े चम्मच ली है, और इसके बाद हम इसे लगातार चलाते रहेंगे जिससे कि मलाई का कोई भी पीस ना रहे।
और इसको लगातार चलाते रहेंगे।
मलाई को हमें तब तक चलाते रहना है जब तक मलाई पूरी तरह ग्रेवी में अच्छे से मिक्स ना हो जाए।
छोटी करने लग रही चलाने में।
तो देखिए मलाई डालने के बाद कितनी क्रीमी क्रीमी एक ग्रेवी लग रही है और इससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा इसका।
हम्म, तुझे बड़ी लग रही हम्म।
इसके बाद हमें ग्रेवी को एक से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे इसी तरह पकाना है।
अब हम भूनते रहेंगे इसे जब तक ये रंग ना छोड़ दे। हम्म।
वैसे तो हमें ग्रेवी को तब तक पकाना है जब तक ये मसाले oil ना छोड़ने लगे। तो देखिए जब आपको लगे कि आपकी ग्रेवी का कलर कुछ इस तरह का आ गया, उस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे एक बाउल पानी, जिसमें मैंने एक चम्मच दूध मिक्स किया है। आप चाहें तो इसमें एक बाउल नॉर्मल पानी भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर हम पानी में दूध मिक्स करके डालेंगे तो उसका स्वाद और भी अच्छा आएगा, इसलिए हमने इसे इस तरह से डाला है। अब गैस को तेज़ करके हमें ग्रेवी को इसी तरह से पकाना है।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ही डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। तो देखिए, ग्रेवी को पकाने के बाद जब ये ग्रेवी बिल्कुल रेडी हो जाएगी तो हम इसमें डालेंगे पनीर के पीसेस। पनीर के पीसेस को ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे Shahi paneer masala. मसाला डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब गैस को तेज़ करके हम इसको एक से दो मिनट तक इसी तरह पकाते रहेंगे। अगर आप बिल्कुल इसी तरह से Shahi paneer बनाएंगे जैसे कि मैंने आज आपको वीडियो में दिखाया है, तो यकीन माने अब Shahi paneer खाने फिर से आपको रेस्टोरेंट कभी नहीं जाना पड़ेगा और आप बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा बढ़िया सा Shahi paneer अपने घर पर खुद बना सकते हैं। तो देखिए, ग्रेवी हमारी बिल्कुल रेडी है और अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच tomato sauss. अगर आपको tomato sauss नहीं पसंद है तो आप इसमें एक चम्मच चीनी भी डाल सकते हैं। मैं समझती हूँ कि ये इसका मेन इंग्रेडिएंट था, क्योंकि जब भी हम कोई ऐसी सब्ज़ी बनाते हैं तो उसमें हल्की मिठास बहुत अच्छी लगती है। तो देखिए, हमारा बढ़िया सा रेस्टोरेंट जैसा Shahi paneer बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें हमारे साथ ताकि हम मिलकर और भी नई नई इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ बनाते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।